हलो चिल्रेन अब SST में आपको मैं मॉडल टेस्ट पेपर का कुछ पोर्शन समझाऊंगी तो ध्यान से सुनेंगे राइट येस और नो फॉर दा फॉलोईंग कुछ सेंटेंस है नीचे तो उनके लिए आपको जो सही है उसके लिए येस लिखना है और जो रॉंग है उसके लिए नो लिखना है तो नमर वन आइज is used for seeing हमारी आँखें देखने का काम करती हैं तो ये इसमें आएगा yes नमर टू, our school is not like our house हमारे स्कूल हमारे लिए घर जैसा नहीं होता तो ये है no नमर थ्री, we go to sleep in our school हम अपने स्कूल सोने के लिए जाते हैं तो ये भी होगा no नमर फॉर, we taste with help of hand हम जो टेस्ट लेते हैं स्वाद लेते हैं किसी चीज का वो अपने हैंड के द्वारा हातों के द्वारा लेते हैं तो ये भी no नमर फाइव, we should go to school, we should not go to school daily हमें रोजाना इस्कूल नहीं जाना चाहिए तो ये भी क्या होगा no अब नीचे answer the following in one word जो नीचे five sentence हैं इनका हमें one one word आंसर देना है our body part for listening हमारा ऐसा कौन सा body part है जिससे हम सुनते हैं तो इसमें आएगा years number two we go to school for this हम इस्कूल क्या करने जाते हैं तो इसमें लिखना होगा read and write number three our school is our second this हमारा इस्कूल हमारे लिए second क्या है तो आपको लिखना होगा home number four we learn many things in here हम यहां कई चीजां सीखते हैं तो इसमें आएगा school number five for smelling the thing we use सूंगने के लिए हम कौन से part of body का यूज करते हैं तो इसमें आएगा लूज अब हम चलते हैं हिंदी पर oh झाल, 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 झाल.